इंडिया और अफ़किस्तान की बिच 30-70 मैच खेला गया था और इंडिया टीम ने इतिहासिक जित दर्ज की है तो आप लोग भी जानना चाहते हैं पूरी खबर तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सस्क्राइब करना मत भुलेगा हाँ आपको बता दे कि कप्तान रोहित सर्मा कोहर बनकर बरस गए अफ़किस्तान के बोलोरों के खिलाप आपको बता दे कि तीटपन रन पचार बीकेट गवाकरी इंडिया टीम बहुत मुश्किल से उफड़ी थी जो कि डिंकु सिंग और कफ्तान रोहिद सर्मा कोहर बनकर बरस गए अपकिस्तान के बहुत लड़ो पर आपको बता दे कि बहुत बड़ा पारी जो कि तीटे बेंडी में आज तक रोहिद सर्मा नहीं खेल पाये थे वो इस मैच में खेल पाये हैं आपको बता दे कि एक सो एक सो इस रनों का पारी खेले हैं जो कि तीटे बेंडी में आज तक खुद रोहिद सर्मा नहीं खेल पाये करते हुए इस मैच को जीत ली है आपको बता दे कि सूपर ओभर में भी बहुत मज़ा आया था जो कि पहले बले बाजी करते हुए सूपर ओभर का अफगिस्तान ने 16 रनों पर एक बिकेट गावा कर 17 रनों को लक्ष दिया था इंडिया टीम को और पहले बले बाजी करते हु इस मैच को भी डरा कर दिया गया और दूसरा सूपर ओभर भी खेला गया तो आपको बता दे कि दूसरा सूपर ओभर में पहले बाले बाजी करते हुए इंडिया टीम ने भारतियर टीम के दो दिगज खिलारी उत्रे जो कि रोहित सर्मा और रिंकु सिंग दूसरा मैच में रोईचर में एक छाका और एक चोका लगा कर एस्टराइक पर डिंकु सिंग को दे दिया और डिंकु सिंग पहले ही गेंद पर आउट हो गए उसके बाद आते हैं संजु सेमसंग जो की दूसरे ही चोथे गेंद पर वो भी आउट हो जाते हैं और 11 रोन पर इंडिया टीम को दो विकेट गिर जाती है उसके बाद आती है अफ़किस्तान की बैटिंग उसके बाद आते हैं बॉलर में इंडिया टीम लेकर रभी विश्णोई का और रभी विश्णोई ने एक ही ओबर में दो विकेट छटका कर एक इतिहासिक दर्जी की है झाले है जाहँ जब स्टने स्टना पर रieval विकेट ऒलत। विर्यवा कितो है है जाजे शसके बाद का है है जाती है जाती है है है